Hello friends, welcome to A1basicstudy। आज हम लोग देखेंगे गुणनखंड कैसे आसान तरीके से किया जाता है। अगर आप वीडियो में नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, इस तरह डेली वीडियो आपको देखने को मिलेगा। जैसे कि देखिए, सबसे पहले है two x square plus five x plus three. सबसे पहला काम कराता है ये कि जो इस नंबर को है और इस नंबर से इंटू करते हैं। तो सबसे पहले देखिए टू इंटू थ्री करेंगे तो कितना होगा सिक्स। अब सिक्स को इस तरह तोड़ेंगे कि दो जोड़ने पे फाइव आना चाहिए। तो हम लोग देखिए सिक्स को इस तरह लिख सकते हैं टू इंटू थ्री। अगर टू प्लस थ्री करें तो जोड़ने पे क्या आ रहा है, फाइव आ रहा है, मतलब इस फैक्टर मेरा काम कर जाएगा। ओके, इस तरह करके हम लोग इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ हम लोग लिखेंगे टू एक्स स्क्वायर प्लस, देखिए यहाँ से फिर हम लोग अगर लिखेंगे तो क्या हो जाएगा two x plus three x plus three. अब देखिए कि ये दोनों को सबसे पहले हमने इंटू किया था तो सिक्स आया। अब सिक्स को ऐसे तोड़े कि इंटू करने पे सिक्स आएगा और जोड़ने पे इस वाला फाइव आ गया। तो अब देखिए इस दोनों को यहाँ से कॉमन लेंगे और इसके बाद इस दोनों को। सबसे पहले यहाँ अगर कॉमन लेंगे तो देखिए टू एक्स अगर कॉमन ले ले तो क्या हो जाएगा, सिर्फ आप इसमें से x common ले लीजिए। ओके, तो x हम लोग कॉमन लेंगे तो क्या हो जाएगा x plus, यहाँ हम लोग टू एक्स अगर कॉमन ले ले तो यहाँ हो जाएगा x, यहाँ हो जाएगा वन। इसी प्रकार देखिए इसमें से थ्री अगर कॉमन ले लेंगे तो हो जाएगा इसमें x, इसमें हो जाएगा वन। यहाँ तक हम लोग सॉल्व कर लिए। अब देखिए सबसे पहले आपको यहाँ से लिखना पड़ेगा तो टू एक्स प्लस थ्री एक पॉइंट लिख लिए, दूसरा हो जाएगा एक्स प्लस वन हो गया। अब देखिए इसको अगर जीरो करेंगे तो x, देखिए two x plus three equal to zero, तो x equal to x equal to क्या हो जाएगा, टू एक्स इक्वल टू हो जाएगा माइनस थ्री, तो x equal to minus three by two. इसी प्रकार x equal to क्या हो जाएगा माइनस वन। देखिए x का दो गो वैल्यू हम लोग आराम से निकाल लिए। आशा करता हूँ आप लोग को समझ में आता होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में है four x square plus eight x plus three. सबसे पहले हमने क्या बताया था कि फोर और थ्री, फर्स्ट वाला और लास्ट वाला को इंटू करते हैं। फोर इंटू थ्री करेंगे तो कितना हो जाएगा ट्वेल्व।
ट्वेल्व को इस तरह हम लोग तोड़ेंगे जो कि जोड़ने पे एट आना चाहिए, तो इस दोनों को जोड़ेंगे तो सेवन आ रहा है, नहीं होगा। तो अब देखिए, तो देखिए सबसे पहले ट्वेल्व का फैक्टर क्या क्या हो सकता है, तो वन इंटू ट्वेल्व और ट्वेल्व को और क्या हो सकता है, टू इंटू सिक्स, और क्या हो सकता है, और हो सकता है थ्री इंटू फोर, और क्या हो सकता है। अब देखिए इसको फोर इंटू थ्री लिखे कि सिक्स इंटू थ्री बात बराबर है। ओके, तो सबसे पहले हम लोग को एट लाना पड़ेगा। तो देखिए ट्वेल्व प्लस वन करेंगे तो थर्टीन आ जाता है, नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। और ये देखिए सिक्स प्लस टू करेंगे तो ये एट आ जा रहा है, बराबर में एट आ जा रहा है। तो इस फैक्टर को हम लोग यहाँ यूज़ करेंगे। अब देखिए इसको यूज़ करने से क्या होगा, अब हम लोग का कंप्लीट बन जाएगा। फोर एक्स स्क्वायर प्लस यहाँ अगर करें तो यहाँ हम लोग को लिखना पड़ेगा, देखिए यहाँ अगर लिखे तो हो जाएगा सिक्स एक्स प्लस यहाँ लिखेंगे टू एक्स प्लस थ्री। इसी प्रकार अगर हमने यहाँ ये लिख लिया तो अब क्या करना पड़ेगा, ये दोनों में से कॉमन निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, ये दोनों में से अगर कॉमन लेंगे तो क्या हो जाएगा, टू एक्स अगर कॉमन ले लिए तो यहाँ हो जाएगा टू। देखिए अगर यहाँ से अगर कॉमन ले ले टू एक्स तो हो जाएगा टू एक्स प्लस थ्री। इसी प्रकार यहाँ अगर कॉमन ले ले तो वन ले लेते हैं तो क्या हो जाएगा, टू एक्स प्लस थ्री। ये दोनों में से कोई कॉमन नहीं है इसलिए हम लोग वन ले लिए। अब देखिए टू एक्स प्लस वन सबसे पहले यहाँ से यहाँ तक लेते हैं एगो, और दूसरी बार ये दोनों में से सेम है तो एगो नंबर लेंगे to two x plus three. अब इसको हम लोग जीरो करेंगे, जीरो करेंगे तो देखिए कैसे हम लोग बनाते हैं, जीरो करेंगे तो हो जाएगा two x plus one equal to zero. तो टू एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, देखिए इधर प्लस है तो उधर है कि क्या होगा, माइनस होगा, तो एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, इधर मल्टीप्लाई है तो इधर डिवाइड में होगा। इसी प्रकार एक्स का वैल्यू हम लोग निकाल लिए। अब देखिए इधर हम लोग को इसका वैल्यू निकालना है, तो two x plus three equal to zero, तो two x equal to minus three, तो एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, माइनस थ्री बाई टू। अब देखिए इसमें हम लोग एक्स का दो गो वैल्यू निकाल लिए, जो कि हम लोग इसमें अगर पुट करेंगे तो सेटिस्फाई कर जाएगा। आशा करता है आप लोग को ये समझ में आया होगा। ओके, अगर आया होगा तो ऐसे ही आप सब्सक्राइब करके डेली सीख सकते हैं। Okay, thank you.